तो चलो देखते है question number 30 core क्या है इसका अधर function है 1,2,3 और यह जो set है for 1,1 on to where fx तो अपना fx क्या दे रखा है x square plus x plus 1 ठीक है और अपना domain दे रखा है 1,2,3 और यह अपना co domain है तो अपना domain है 1,2,3 तो ठीक है इसका range लिका लेते हैं तो क्या करते हैं एक करके इस domain की वेले put कर लेते हैं तो अपना range जाजाएगा ठीक है तो f1 पहले लिका लेते हैं क्या होगा one square plus one plus one कितना हो गया त्री अगर हम f2 निकाले हैं तो क्या होगा two square plus two plus one कितना हो जाएगा two square four four plus three कितना हो जाएगा seven और अगर हम निकालते हैं f3 क्या हो जाएगा three square plus three plus one 3 square कितना होता है 9 9 plus 3 12 12 plus 1 13 ठीक है तो अपना range कितना आ गया यहां से range आ गया है 3,7,13 और हमारा code domain क्या दे रखा है code domain दे रखा है 0,3,7,13,14 तो देखो यहां पे हर input के लिए अपना output different है 3,7,13 अलग अलग है तो ठीक है तो इससे हम कह सकते है कि अपना function 1,1 है ठीक है और क्योंकि range और code domain एक दूसरे की equal नहीं है तो हम क्या बोलेंगे कि यह on to function नहीं है ठीक है